आज हम बनाएंगे सूजी का दानेदार और बहुत ही बढ़िया हलवा। आप इस हलवा रेसिपी को जरूर ट्राई करें। ये देखिए कितना परफेक्ट बना है। सबसे पहले एक कढ़ाई में हम लगभग हाफ कप देसी घी ऐड करेंगे और इसमें बारीक कटे हुए बादाम और काजू ऐड करेंगे और इसमें वन कप सूजी ऐड करेंगे। आप इसमें अपने अकॉर्डिंग कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हो। बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस समय हमने फ्लेम को मीडियम रखा है। एक बार मिक्स कर लेंगे और इसमें लगभग हाफ कप सूजी और ऐड करेंगे और इसे भी मिक्स कर लेंगे। हम एक साथ पूरा सूजी नहीं ऐड करेंगे, पहले हम मिक्स कर लेंगे फिर बाकी सूजी को भी ऐड करेंगे। बिल्कुल अच्छे तरह से मिक्स कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक भूनेंगे। दो से तीन मिनट भूनने के बाद अब हम फ्लेम लो कर देंगे, नहीं तो सूजी जलने लगेगी। और बीच-बीच में लगातार चलाते हुए हमें इसे पिंकिश कलर के होने तक कुक करना है। जब ये हल्का हल्का पिंकिश कलर होना स्टार्ट हो जाए तब तक हमें इसे रोस्ट करना है। आप चाहें तो इसको हल्का सा लाइट ब्राउन भी कर सकते हो। अब हम one by third cup desiccated coconut add करेंगे। इससे सूजी का हलवा बहुत ही टेस्टी लगता है। आप चाहें तो इसमें सूखे नारियल को ग्रेट करके भी ऐड कर सकते हो। अब ये हल्का हल्का पिंकिश कलर हो गया है और हल्का ब्राउन भी दिखने लगा है। अब हम इसमें वाटर ऐड करेंगे। हम इसमें लगभग तीन कप वाटर ऐड करेंगे। वाटर ऐड करने के बाद एक बार इसको मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इस समय फ्लेम को बंद भी कर सकते हैं। और इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग शुगर ऐड करेंगे। शुगर ऐड करके बिल्कुल मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके हलवा के हल्का ड्राई हो जाने तक इसको कुक करेंगे। आप इसे अपने अकॉर्डिंग कैसा भी कुक कर सकते हैं। अगर आप इसे बहुत ज़्यादा ड्राई करना चाहते हैं तब आप इसे और भी ड्राई कर सकते हो। हम इसे हल्का सा गीला रखेंगे, बहुत गीला भी नहीं रखेंगे और बहुत सूखा भी नहीं रखेंगे। और लो फ्लेम पे लगातार चलाते रहेंगे। लो फ्लेम पे ही इसको कुक करेंगे, नहीं तो हलवा जलने लगेगा। और लगातार चलाते रहेंगे, चलाना नहीं छोड़ेंगे। थोड़ी देर में हलवा ड्राई होना स्टार्ट हो जाएगा। ये देखिए अब ये ड्राई होना स्टार्ट हो गया है। बीच बीच में चलाते हुए इसे कुक होने में लगभग दो से तीन मिनट लग सकते हैं या इससे ज़्यादा भी लग सकता है। ये देखिए हलवा बिल्कुल अच्छी तरह से ड्राई होना स्टार्ट हो गया है और ये कढ़ाई से अलग भी होने लगा है। अब हमारा हलवा बिल्कुल तैयार है। फ्लेम ऑफ कर देंगे। हम इसे एक बोल में ऐसे रखेंगे। हम इसे हल्का गर्म में ही रखेंगे। बोल में रखने के बाद अब इसे स्पून की हेल्प से हल्का सा प्रेस कर लेंगे। हम ऐसे डिजाइन्स बनाना चाहते हैं, आप इसे किसी भी बोल्स में ऐड कर सकते हो। हलवा ऐड करके ऊपर से हल्का हल्का प्रेस कर देंगे ताकि अंदर जो स्पेस है वो भी भर जाए। हल्का ठंडा होने के बाद अब इसको पलटेंगे। ये देखिए स्क्वायर शेप का हलवा। ऊपर से ड्राई फ्रूट से टॉपिंग्स करेंगे।
हलवा कितना बढ़िया दिख रहा है। अब हम आपको इसको कट करके दिखाते हैं कि कितना परफेक्ट बना है और बिल्कुल दानेदार। अगर आप इसे ऐसे सर्व नहीं करना चाहते हैं तो जिस तरह से ऐसे हमने रखा है इसको ऐसे भी सर्व कर सकते हो। हलवा को एक बोल में रखेंगे और ऊपर से ड्राई फ्रूट से टॉपिंग्स करेंगे और ऐसे देसी घी ऊपर ऐसे ऐड करेंगे। देसी घी ऐड करने से हलवा बहुत ही टेस्टी लगता है। हमारा सूजी का हलवा बनकर तैयार है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको हमारे रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो please like, comment and share करें और हमारे अगले वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.